अपने हर एक स्टेश शो में सानिया मिर्जा को क्यों याद करते हैं खेसारी लाल यादो क्या रिस्ता है सानिया मिर्जा से खेसारी लाल यादो का काफी टाइम पहले एक चैट शो आता था जिसे होस्ट साजित खान करते थे और इस चैट शो में सानिया मिर्जा के साथ परिनिती चोपड़ा भी आई हुई थी इस चैड शो में साजित खान ने सानिया मिर्जा को एक गाना सुनाया तब सानिया मिर्जा दंग रह गई क्योंकि ये वही गाना था जिसमें सानिया मिर्जा की तरफ से इस एक्टर पर केस किया गया था और वो एक्टर कोई और नहीं खेसारी लाल यादो थे और खेसारी लाल यादो को तीन दिन तक हवालात की हवा भी खानी पड़ी थी सानिया मिर्जा तब तक कभी भी खेसारी लाल यादो से मिली नहीं थी साजित खान ने सानिया मिर्जा और खेसारी लाल यादो को मिलवाया खेसारी लाल यादो से मिलने के बाद सानिया मिर्जा कायल हुई तो उनके डांस स्टैप की जो सिगनेचर स्टैप खुद खेसारी लाल यादो करते हैं सानिया मिर्जा दिवानी हो गई खेसारी लाल यादो के ठुमकू के क्यूंकि उस पूरे शो के दोरान खेसारी ने जम के ठुमके लगाए खेसारी लाल यादो ने सानिया मिर्जा के सामने वो गाना भी गाया जिसके लिए वो जेल गए थे लेकिन बाद में सानिया मिर्जा को रिलाइज हुआ कि वो गाना उस तरह का नहीं था जिसके लिए खेसारी जेल गए थे खेर ये था पूरा माजरा लेकिन अब हम आपको बताते हैं सानिया मिर्जा लगी क्यों है खेसारी लालियादों के लिए सानिया मिर्जा इसलिए खेसारी लाल यादों के लिए लगी है क्योंकि खेसारी लाल यादों ने 2010 में सानिया मिर्जा के लिए एक गाना गाया सानिया मिर्जा का है खुचलू दुलहा पाकिस्तानी अब ये गाना रातो रात वाइरल हो गया क्योंकि सानिया मिर्जा पाकिस्तानी प्लेयर सोईब मलिक से शादी जो कर रही थी लेकिन इस गानों ने रातो रात खेसारी की किस्मत पलेट दी खेसारी लाल यादो को सभी जानने लगे भाई अब सानिया मिर्जा जैसी बड़ी टेनिस प्लेयर अगर किसी गाने पे तिनक जाए और उस गाने पे तिनकने के बाद उस सिंगर को जेल की हवा खानी पड़ दिल से बाहर आये तब उनके पास काम की कोई कमी नहीं थी और ठीक उसी के कुछ दिनों बाद साजन चले ससुराल उन्हें ओफर हुई फिर तब से लेकर अपने स्टेज शो पर जो उन्होंने सानिया मिर्जा को लेकर राग छेड़ा आज तक वो बंद ही नहीं होता अपने हर एक बड़े स्टेज शो में सानिया मिर्जा का नाम वो जरूर लेते हैं और कहीं न कहीं वो सानिया मिर्जा को अपने लिए बहुत लखी मानते हैं भले ही सानिया मिर्जा के लिए उन्होंने गाना जरूर गाया था लेकिन सानिया मिर्जा की इज़त भी बहुत करते हैं वो वो सान्या मिर्जा को बहुत बड़ी प्लेयर मानते हैं, साथ ही साथ वो यह मानते भी हैं कि सान्या मिर्जा कहीं न कहीं उनके लिए बहुत लकी हैं और शायद यही कारण है कि अपने हर एक छोटे से बड़े स्टेश शो में सानिया मिर्जा को याद करना खेसारी लाल यादो नहीं भूलते अच्छी बात है क्योंकि आज खेसारी लाल यादो को दुनिया जानती है और उन्हें जरूरत नहीं है कि हर एक स्टेश शो में वो सानिया मिर्जा का नाम ले लेकिन ये उनका सानिया मिर्जा के प्रती प्रेमी है कि वो हर एक स्टेश शो में सानिया मिर्जा को धन्यवाद कहना बिलकुल नहीं भूलते हट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना मिलकुल न भूलिए